नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने चैनल हेलो टीचर में। पिछले वीडियो में हमने कंप्लीट किया था एस पी एम एम 2013 का पेपर। ये वीडियो में लेना था अपने को एफ एस पी का पेपर, लेकिन उससे पहले जो इम्पोर्टेंट पेपर है जीके 2007 का, जनरल नॉलेज का, उसमें बहुत ही इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आए हैं, तो वो पेपर पहले अपन ले लेते हैं। इसके बाद जो है पेपर चालू करेंगे अपन एफ एस पी के, ठीक है। तो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, GK zero one question paper है, limited departmental competitive exam 2007 for the post of chargeman grade two technical and non technical दोनों के लिए है, ठीक है। सब्जेक्ट कोड है, सब्जेक्ट है जनरल नॉलेज, फिर जो इन्फॉर्मेशन दिया कोड है, रोल नंबर जो दिया है, सिग्नेचर वे सब दिया है। इसके बाद जो डेट दिखा है बाईस नौ दो हज़ार सात का पेपर है, दो घंटे का टाइम इसमें रहता है। इंस्ट्रक्शन दिया है, इंस्ट्रक्शन आप पढ़ लेना, तो टाइम टाइम पे चेंज होते रहते हैं, आने वाले पेपर में आपको चेंज हो जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपन क्वेश्चन। जीके 2007 का जो पेपर है, बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है इसमें, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन दिया है, what are the Gujjar caste in Rajasthan fighting for. Option number A में दिया है for S T status, option number B में दिया है for OBC status, option number C में दिया है फॉर एस टी स्टेटस और ऑप्शन नंबर डी में दिया है none of these. What is the Gujjar caste in Rajasthan fighting for. Option number A S C, option number B में दिया है ओबीसी, ऑप्शन नंबर सी में दिया है एस टी और ऑप्शन नंबर डी में दिया है नन ऑफ दीज. तो क्वेश्चन नंबर वन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो जो भी क्वेश्चन है पढ़ता हूँ तो 2007 के हिसाब से आपको समझ में भी आ जाएगा, लेकिन अपने को कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसे है कि वो हर पेपर में बार बार पूछे जा चुके और कुछ कुछ क्वेश्चन अपने को प्रेजेंट वाले भी देखना है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू है, what is SEZ. I M P है, बहुत बार रिपीट हो चुका है ये क्वेश्चन। आप अगर पिछले पेपर उठा के देखोगे तो बहुत बार ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। What is SEZ, सेज का जो मीनिंग क्या है वो बताना है। ऑप्शन नंबर ए में दिया है special eco friendly zoo, option number B में दिया है special economic zone, option number C में दिया है स्टैंडर्ड इको जीप और ऑप्शन नंबर डी में दिया है स्पेशल एजुकेशन एजुकेशनल जोन। तो क्वेश्चन नंबर दो का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number B special economic zone, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री है, What is expansion of U N I C E F? Option number A में दिया है United National sorry United Nations International Children's Emergency Fund. Option number B में दिया है Union of National Integrity Culture and Educational Fund. Option number C में दिया United National Nations International Culture and Economical Fund और ऑप्शन नंबर डी में दिया नन ऑफ दीज. ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर थ्री का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A United Nation International Children's Emergency Fund. ये भी आईएमपी है, पूछने के चांसेस है। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है B A R C BARC is situated at. Option number A में दिया है चेन्नई, बी में दिया है ट्रॉम्बे, सी में दिया है बैंगलोर और डी में दिया है हैदराबाद। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ट्रॉम्बे। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव है RTI act revise the assent of President of India on. तो क्वेश्चन नंबर फाइव का ऑप्शन नंबर ए दिया है fifteen June two thousand five. Option number B में दिया nineteen June two thousand five. Option number C में दिया है फोर्टीन जनवरी टू थाउजेंड सिक्स और ऑप्शन नंबर डी में दिया थर्टीन दिसंबर टू थाउजेंड सिक्स। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A fifteen June two thousand five. और ये पास कब हुआ था? तो ये पास हुआ था बारह मई दो हज़ार पाँच में। ठीक है, रिसीव और बारह मई दो बारह मई दो हज़ार पाँच में ये पास हुआ था। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स है RTI act extend to the whole of India except. तो आरटीआई एक्ट जो है कौन से स्टेट को छोड़ के बाकी के पूरे इसमें लागू है। ऑप्शन नंबर ए में दिया सिक्किम, ऑप्शन नंबर बी में दिया Goa Daman and Diu, option number C में दिया अंडमान एंड निकोबार और ऑप्शन नंबर डी में दिया जम्मू एंड कश्मीर। तो क्वेश्चन नंबर सी का जो राइट आंसर हो जाएगा option number D Jammu and Kashmir. ये पहले था 2005 के पहले, अभी ये होल ऑफ इंडिया में लागू है। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन है POI under RTI act means. ITI RTI act के अंदर जो है पीओआई का मीनिंग क्या होता है, उसका मतलब क्या होता है वो बताना है। ऑप्शन नंबर ए में दिया है public information officer, option number B में दिया है personal information officer, option number C में दिया है प्राइवेट इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर और ऑप्शन नंबर डी में दिया है पब्लिक इन्वेस्टिगेशन गेटिंग ऑफिसर। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A public information officer. ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर आठ है, RTI act come into force on, option number A में दिया है 15 दिसंबर 2005, ऑप्शन नंबर बी में दिया है ट्वेल्थ जनवरी 2006, ऑप्शन नंबर सी में दिया है ट्वेल्थ अक्टूबर 2005 और ऑप्शन नंबर डी में दिया 18 जुलाई 2006। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ट्वेल्थ अक्टूबर 2005। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 9 है, one fiftieth anniversary of armed uprising in bracket sepoy mutiny bracket bracket close in Indian army against the British emperor was celebrated in, option number A में दिया अप्रैल 2007, बी में दिया मई 2007, सी में दिया अगस्त 2006 और डी में दिया अगस्त 2007। तो क्वेश्चन नंबर 9 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अप्रैल 2007। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर 10 है, who is the present chief justice of India. तो ये क्वेश्चन उस टाइम का है, हुई तो 2007 में जो है present chief justice of India 2007 का पूछा गया है इसमें, तो अपने को प्रेजेंट वाला देखना है। तो 2007 में जो थे वो थे जस्टिस के बी बालकृष्णन, लेकिन जो प्रेजेंट में है अभी present chief justice of India वो है शरद अरविंद बोबड़े। ठीक है, ये ध्यान में रखना है आपको, प्रेजेंट में जो है who is the present chief justice of India तो है शरद अरविंद बोबड़े। ठीक है, इसके बाद इम्पोर्टेंट है, आपको ध्यान में रखना है, लिख लेना है, नोट आउट कर लेना है। प्रेजेंट में जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया वो है शरद अरविंद बोबड़े। ठीक है, नोट आउट कर लेना है प्रेजेंट वाले। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 11 है, whom the executive power of the Union of India vested upon, option number A में दिया है Comptroller and Auditor General of India, option number B में दिया है Solicitor General of India, option number C में दिया Attorney General of India, option number D में दिया प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो क्वेश्चन नंबर 11 का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number D President of India, ये भी आईएमपी है। ठीक है, इसके बाद who is the present Solicitor General of India, who is the present Solicitor General of India, ये भी आईएमपी क्वेश्चन है, आपको ध्यान में रखना है कौन है। तो वो हिसाब से 2007 के हिसाब से जो थे, 2000 वो थे 2007 के हिसाब से नहीं देखना है अपने को, प्रेजेंट पे देखना है। तो प्रेजेंट में जो है वो है तुषार मेहता। ठीक है, अभी प्रेजेंट में जो है सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया वो है तुषार मेहता, अपने को तुषार मेहता ध्यान में रखना है।
ठीक है, तुषार मेहता जी जो है solicitor general of India present में है, ये ध्यान में रखना है। इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, who was the first president of India? Option number A में दिया है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, बी में दिया है फखरुद्दीन अली अहमद, ऑप्शन नंबर सी में दिया है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और ऑप्शन नंबर डी में दिया है एन संजीवा रेड्डी। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का जो राइट आंसर है वो तो सबको पता ही है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर चौदह है, हु वन मिस यूनिवर्स दो हज़ार सेवन? तो हु वाज मिस यूनिवर्स दो हज़ार सेवन का जो किताब था किसने जीता था? क्वेश्चन नंबर चौदह था। तो उस टाइम जो दो हज़ार सात में जो जीती थी वो था option number B miss Riya Mori. ठीक है, लेकिन अपने को प्रेजेंट में जो जीते हैं मिस यूनिवर्स वो ध्यान में रखना है। तो प्रेजेंट में जो मिस यूनिवर्स है कौन है अपनी इंडिया की? हरनाज संधू। ठीक है, प्रेजेंट में जो है ध्यान में रखना है अपने को, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछने के हंड्रेड परसेंट चांस है। हरनाज सिंधु है, हरनाज संधू। ठीक है, प्रेजेंट में हरनाज संधू जो है तो ये मिस यूनिवर्स है अपनी इंडिया की। तो इनका जो विनिंग घोषित हुआ था, विनर का जो ताज इन्होंने पहना था, कौन से तारीख को पहना था? तो वो पहना था तेरह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को। ठीक है, तेरह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को जो है इन्होंने विनर का ताज पहना था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, constitution of India was adopted and enacted on. ठीक है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, constitution of India was adopted and enacted on. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा हाँ ठीक है, constitution of India was adopted and enacted on, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा चौबीस नवंबर, चौबीस नवंबर दो हज़ार, सॉरी चौबीस नवंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन। लेकिन ये इसमें ऑप्शन में दिया नहीं है, इसमें चारों ऑप्शन जो है गलत दिया है। इसमें जो ऑप्शन है वो है, इसका जो करेक्ट आंसर है चौबीस नवंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन, जो ऑप्शन में दिया नहीं है। ठीक है, अगर फोर्स की बात करें तो हो जाएगा तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में फोर्स में आया था, ये फोर्स है।
फोर्स, फोर्स में आता छब्बीस जनवरी 1950 को, ठीक है। इसमें वो ऑप्शन दिया नहीं है, दिया नहीं है एडोप्टेड का, तो है, अ, छब्बीस नवंबर 1949, ठीक है। ये ध्यान में रखना है। फोर्स में आता छब्बीस जनवरी 1950 और एडोप्टेड एंड इनेक्टेड हुआ था छब्बीस नवंबर 1949 में, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 16 है, forty second amendment act 1976 related to which aspect of the constitutional provision. Option number A में दिया fundamental rights and directive principle, B में दिया इक्वलिटी बिफोर लॉ, सी में दिया है creation of new state and D में दिया duty and responsibility of state. तो 16 का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A, fundamental rights and directive principles. इसके बाद क्वेश्चन नंबर 17 है, article 24 of the constitution prohibits employment of children in factory etc below the age of. Option number A में दिया 18, बी में दिया 22 इयर्स, सी में दिया 14 इयर्स और डी में दिया 12 इयर्स। तो ये भी I am P question है आपका, ये भी बार बार रिपीट हो चुका है। तो क्वेश्चन नंबर 17 का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 14 इयर्स। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 18, the provision for non discrimination in matters of public employment is based on. A में दिया है रिलीजन ओनली, बी में दिया religion, race, caste, sex, descent of any of them, C में दिया है कास्ट ओनली और डी में दिया है religion comma race comma caste comma sex comma descent comma place of birth comma residence of any of them. तो इसका जो देम एनी देम और इसका जो क्वेश्चन नंबर 18 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 19 है, which article give special state to the state of Jammu and Kashmir in the constitution. तो ये आर्टिकल 370 था, था इसलिए बोल रहा हूँ कि क्योंकि अभी इसको क्या है हटा दिया गया है। तो आर्टिकल 370 को कब हटा दिया गया है? जो जम्मू कश्मीर को अपना अलग दर्जा देते थे आर्टिकल 370, इसको जो है गवर्नमेंट ने, अ, 5 अगस्त 2019 को आर्टिकल को ख़त्म कर दिया गया था। 2019 को बीजेपी गवर्नमेंट में इसको ख़त्म किया है। तो इसका जो अपने को ध्यान में रखना है वो डेट ध्यान में रखना है, कौन से तारीख को इसका आर्टिकल 370 को हटाया गया, तो 5 अगस्त 2021 को इसको ख़त्म कर दिया गया था, ठीक है। ये ध्यान में रखना है कि पाँच, 5 अगस्त 2021 को इसको ख़त्म कर दिया गया था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 20 है, The following is considered the symbol of justice. Option number A में दिया है स्प्रिंग बैलेंस, बी में दिया है बीम बैलेंस, सी में दिया है हाइड्रोलिक बैलेंस और डी में दिया है न्यूमेटिक बैलेंस। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number B beam balance. इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, thirty six amendment act associated Sikkim in the union of India in the year. A में दिया है नाइनटीन सेवेंटी फाइव, बी में दिया है nineteen seventy one, option number C है nineteen seventy eight, option number D है नाइनटीन एटी। और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ट्वेंटी वन का ऑप्शन नंबर ए नाइनटीन सेवेंटी फाइव, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, state can notify to suspend the provision of factory act 1948 except section 67 during public, public emergency at a time for a period not exceeding. तो ऑप्शन नंबर ए में दिया six month, option number B में दिया है one month, option number C में दिया है फोर मंथ और ऑप्शन नंबर डी में दिया है थ्री मंथ। तो ट्वेंटी टू का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सिक्स मंथ, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, what is the, what is the restriction of working hours in a factory under factory act. Option number A में दिया है पौने पैंतालीस हॉर्स, ऑप्शन नंबर बी में दिया है forty eight hours, option number C में दिया है फिफ्टी वन हॉर्स और ऑप्शन नंबर डी में दिया है फिफ्टी फोर हॉर्स। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number B forty eight hours, ठीक है। What is the maximum working hours per day with within the provisional of weekly restriction. Option number A में दिया है नाइन हॉर्स, बी में दिया है एट हॉर्स, सी में दिया है एट ऑब्लिक हाफ हॉर्स और डी में दिया है टेन हॉर्स, ठीक है। तो ट्वेंटी फोर का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A nine hours. What is the maximum, maximum पूछा है, ठीक है, तो ये क्या है नाइन हॉर्स। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, an accident requiring sending of notice to appropriate authority should essentially prevent from working for a period of. A में दिया है ऑप्शन नंबर ए में ट्वेंटी फोर हॉर्स, बी में दिया है फोर्टी एट हॉर्स, सी में दिया है सेवेंटी टू हॉर्स और ऑप्शन नंबर डी में दिया है नाइन्टी सिक्स हॉर्स। तो ट्वेंटी फाइव का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number B forty eight hours. और ये आई एम पी है, मोस्ट आई एम पी है मैं तो कहता हूँ, ठीक है, इसको अच्छे से याद कर लेना। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, when did the workman compensation act come into force. Workman compensation act जो है कौन से तारीख को फोर्स में है वो अपने को बताना है। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया fifteen March nineteen twenty three, option number B में दिया eighteenth December nineteen twenty three, option number C में दिया फिफ्थ मार्च नाइनटीन ट्वेंटी थ्री और डी में दिया फर्स्ट जुलाई नाइनटीन ट्वेंटी फोर। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी फर्स्ट जुलाई नाइनटीन ट्वेंटी फोर। ये भी आई एम पी क्वेश्चन है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 27 है, what is the restriction on number of times of medical examination of a worker under workman compensation act in the first month following the accident. Option number A में दिया 1 टाइम, बी में दिया 2 टाइम, सी में दिया 3 टाइम, डी में दिया 4 टाइम। क्वेश्चन एक बार फिर पढ़ लेता हूँ। What is the restriction on number of the times of medical examination of a worker under compensation act, act in the first month following the accident. A में दिया फर्स्ट टाइम, बी में दिया 2 टाइम, सी में दिया 3 टाइम, डी में दिया 4 टाइम। तो 27 का जो राइट आंसर हो जाएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 2 टाइम्स। ठीक है, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। ये पेपर मैंने इसीलिए लिया है कि इसमें जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो बहुत बार रिपीट हो चुके हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 28 है, workman compensation act 1923 does not liable the employer to pay compensation in the accident in attributed to. Option number A में दिया the workman under influence of drinks और ड्रग्स, बी में दिया the workman has mental worry, C में दिया the workman is suffering from the some disease, option number D में दिया the tools and requirement with the which the workman is working are defective. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A, the workman under influence of the drink और ड्रग्स। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 29 है, the workman compensation is admissible if accident occur during the working hours. Option number B में the if accident occurs when the carrying out work. Option number C में the whether और not negligence is the invalid, और डी में दिया नन ऑफ दिस। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A, if accident occurs during working hours. ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर 30 है, within how many days an appeal shall be made in the high court against an order awarding compensatory work by commissioner. Option number A में दिया 15 डेज, बी में दिया 30 डेज, सी में दिया 60 डेज और डी में दिया 75 days. Question number 30, within how many days an appeal shall be made in the high court against an order awarding compensation by commissioner. Option number A में दिया 15 डेज, बी में दिया 30 डेज, सी में दिया 60 डेज और डी में दिया 75 डेज। तो क्वेश्चन नंबर 30 का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number C 60 days. Most IMP है, नोट आउट कर लीजिएगा इसको। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर 31 है, indicate percentage loss of earning capacity due to partial, partial और permanent disablement for loss of thumb. Question number 31 है, indicated, indicate percentage loss of earning capacity due to partial और permanent disablement for the loss of thumb. A में दिया 10%, बी में दिया 20%, सी में दिया 30% और डी में दिया 40%। तो क्वेश्चन नंबर 31 का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 30%। ठीक है, ये भी आईएमपी है, बहुत बार रिपीट हो चुका है ये क्वेश्चन। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 32 है, Indicate percentage loss of earning capacity due to absolute deafness. तो ऑप्शन नंबर ए में दिया fifty percent, option number B में दिया sixty percent, option number C में दिया नाइन्टी परसेंट और ऑप्शन नंबर डी में दिया हंड्रेड परसेंट। तो थर्टी टू का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number D hundred percent. ये भी I am P है। इसमें लगभग लगभग ये पेपर में बहुत सभी question I am P I am P है। इसके ये क्वेश्चन बहुत बार बहुत से एग्जाम में रिपीट हो चुके हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, the information of works committee is the provision under the following act. Option number A में दिया factory act 1948, option number B में दिया workman compensation act 1923, option number C में दिया इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947, डी में दिया option payment of wages act 1936। Question number 33 एक बार फिर पढ़ लेता हूँ। The information the sorry the formation of works committee is the provision under the following act. Option number A में दिया factory act 1948, बी में दिया वर्क्समैन कंपनसेशन एक्ट 1923, सी में दिया इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947 और डी में दिया पेमेंट ऑफ वेजेस एक्ट 1936। तो 33 का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number C industrial dispute act 1947। ठीक है, इसके बाद question number forty, question number 34 है, following legal establishment decide the legality and justifiability of a strike. Option number A में दिया इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल, बी में दिया हाई कोर्ट, सी में दिया सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल और ऑप्शन नंबर डी में दिया सेशन कोर्ट। तो क्वेश्चन नंबर 34 का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number B high court. इसके बाद क्वेश्चन नंबर 35 है, what is the object of payment of wages act. A में दिया to decide the amount of wages, option number B में दिया to avoid unnecessary delay in the payment of wages and prevent unauthorized deduction from the wages. C में दिया to review the wages of workman time to time and ensure the payment without fault deduction. Option number D में दिया to fix up overtime wages, overtime wages bonus time to time. तो इसका जो 35 का राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number C to review the wages of workman time to time and ensure payment without fault deduction. ठीक है, इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर है वो है question number 36। Under the provision of the Payment of Wages Act 1936, an employer has to be paid wages for a period not longer than. Option number A में दिया है सेवन डेज, बी में दिया है फोर्टीन डेज, सी में दिया है ट्वेंटी वन डेज और डी में दिया है वन मंथ। तो क्वेश्चन नंबर 36 का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number D one month. ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर 37 है, who is the chairman of planning commissioner. जो प्लानिंग कमिश्नर उसके चेयरमैन कौन होते हैं? तो उस टाइम के हिसाब से तो डॉक्टर मनमोहन सिंह थे, ऑप्शन नंबर बी, लेकिन इस टाइम के हिसाब से, लेकिन अभी तो प्लानिंग कमीशन ख़त्म कर दिया तो इसका कोई मुद्दा उठता ही नहीं है। अगर कभी क्वेश्चन आ जाता है तो चेयरमैन ऑफ प्लानिंग कमिश्नर तो प्राइम मिनिस्टर रहते हैं। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर 38 है, which one of the following is not a renewable energy.
ऑप्शन नंबर ए में दिया फ्यूल सेल, बी में दिया विंड एनर्जी, सी में दिया पेट्रोलियम और ऑप्शन नंबर डी में दिया ओशियन एनर्जी। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्टी एट का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पेट्रोलियम। ये भी आईएमपी क्वेश्चन है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, the current five year plan period is the plan. तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का जो राइट आंसर था वो था ऑप्शन नंबर सी, बारह ही पंचवार्षिक योजना है। इसके बाद पंचवार्षिक योजना को बंद करके नीति आयोग चालू किया गया है, ठीक है। तो वो हिसाब से जो होता है, अगर क्वेश्चन आता है कि कितनी पंचवार्षिक योजना है टोटल, तो है बारह। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, ऑब्जेक्टिव में से ये लास्ट क्वेश्चन है, क्योंकि उस टाइम में फोर्टी ऑब्जेक्टिव रहते थे तो और बाकी के जो क्वेश्चन थे वो रिटर्न वाले रहते थे। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी है और लास्ट क्वेश्चन ही समझा जा सकता है इसको। Ozone layer in the atmosphere protects from, तो ऑप्शन नंबर ए में दिया है अल्ट्रा वायलेट रेज, बी में दिया है infra red rays, option number C में दिया है हीट, ऑप्शन नंबर डी में दिया है पॉइजन गैसेस। तो इसका जो फोर्टी का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A ultra violet rays, ठीक है। और इसी के साथ जो है अपना एमसीक्यू क्वेश्चन ऑप्शन ऑब्जेक्टिव जो क्वेश्चन है वो ख़त्म होते हैं। उस टाइम में जो फिर ऐसे आता था पाँच मार्क का आपको डिफाइन करना था, तो अभी तो ये सिस्टम बंद हो गया, आपको एमसीक्यू आते हैं पचास मार्क के, मल्टी चॉइस क्वेश्चन ही रहते हैं। तो इसमें पहले जो दो हज़ार सात का पेपर था, दो हज़ार सात से लेके दो हज़ार दस तक शायद एम सी क्यू चालीस ही आते थे, उसके बाद जो दस मार्क के थे तो रिटर्न में आते। तो इसके साथ ही आपका जो यहाँ पे मोस्ट इम्पोर्टेंट है ये दो हज़ार सात का पेपर, दो दो हज़ार सात, दो हज़ार आठ और दो हज़ार दस के जो पेपर है आपके जीके के बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट पेपर है। इसमें जो क्वेश्चन है वो लगभग लगभग ट्वेंटी फाइव से थर्टी क्वेश्चन जो है रिपीट हो जाते हैं। तो अगर इसके बाद पेपर लेने का टाइम मिला तो, तो दो हज़ार आठ और दो हज़ार दस का अपन पेपर ले लेंगे, उसमें बहुत से क्वेश्चन आपके कवर हो जाएंगे। लेकिन उससे पहले अपने को लेकर करने एफ एस पी के पेपर, ठीक है। तो अगले पेपर जो रहेगा, वीडियो जो रहेगा एफ एस सी के पेपर पे रहेगा। और उससे पहले भी अपने जो seven new D P S C है उसके ऊपर भी अपना पार्ट टू अपने को सीरीज लेना है, सेवन न्यू डी पी एस सी के ऊपर मोस्ट एम सी क्यू क्वेश्चन लेना है। और कुछ रीडिंग मटेरियल है जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है उसके ऊपर भी वीडियो लेना है। तो फिर भी अभी तक आपने हमारे चैनल ओ पी ओ का भी सिलेबस अपना बाकी ओ पी ओ का भी लेना है, तो ओ पी ओ का भी ले लेंगे। तो इसी के साथ आपका जो यहाँ पे जीके दो हज़ार सात का पेपर ख़त्म होता है। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल हेलो टीचर को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब।